दोस्तों, आपने Windows की बूटेबल पेन ड्राइव तो जरूर बनाई होगी, लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि बूटेबल हार्ड ड्राइव या SSD बना दी हो, जिसको आप किसी भी सिस्टम के अंदर लगाएंगे तो उसी सिस्टम के अंदर Windows का इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। इस मेथड से आप Windows 10 और Windows 11 दोनों ही तरह की बूटेबल SSD बना सकते हैं। और सबसे खास बात यह है कि अगर आप Windows 11 की बनाते हैं तो यहाँ पर जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है Windows 11 के लिए, वो सारी रिक्वायरमेंट बाईपास हो जाती है। तो चलिए आज की Technobaazi शुरू करते हैं। अभी देखिए, मार्केट में इस समय तीन तरह की SSD अवेलेबल है। एक होती है 2.5 इंच की सेटा SSD, जिसे आप किसी भी पुराने लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर यूज कर सकते हैं, और दूसरी होती है M dot two SATA SSD, जिसके बॉटम साइड में आप देखेंगे तो आपको दो कट मिलते हैं। ये भी एक टाइप की सेटा SSD ही है, लेकिन इसका फॉर्म फैक्टर जो है ये एम डॉट टू होता है। और एक होती है M dot two N V M E S S D। ये तीन तरह की SSD इस समय मार्केट में अवेलेबल है। अगर आप 2.5 इंच की सेटा SSD का यूज करना चाहते हैं तो यहां पर आपको 2.5 इंच का सेटा केस लेना पड़ेगा 3.0 वाला, जिससे आपको एक अच्छी स्पीड मिल सके। केस आपको यहां पर दो टाइप के मिलते हैं, 3.0 और 2.0। तो यहां पर आपको 3.0 वाला केस लेना है और यहां पर इस तरह से SSD को इस केस के अंदर फिट कर देना है, और इसकी जो डेटा केबल है इसकी मदद से आप इसको यूएसबी पोर्ट पर कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप इस टाइप के सेटा टू 3.0 वाले यूएसबी कनेक्टर्स का भी यूज कर सकते हैं। इसके अंदर आप 2.5 इंच की सेटा हार्ड ड्राइव या फिर 2.5 इंच की सेटा SSD दोनों का यूज कर सकते हैं। हाँ, डेस्कटॉप की हार्ड ड्राइव इसके अंदर आप यूज नहीं कर पाएंगे। और सेकंड टाइप की M dot two SATA SSD और M dot two N V M E S S D के लिए मार्केट के अंदर ड्यूल प्रोटोकॉल वाले एनक्लोजर अवेलेबल है, जिनके अंदर एक ही एनक्लोजर के अंदर आप दोनों टाइप की SSD को लगा सकते हैं और एज ए यूएसबी डिवाइस इसको यूज कर सकते हैं। और प्रैक्टिकल करने के लिए मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ 2.5 इंच की सेटा SSD, जिसको मैंने अपने SATA to USB 3.0 extension cable से कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद सिंपली आपको करना क्या होगा, इस एक्सटेंशन को आपके कंप्यूटर के यूएसबी 3.0 पोर्ट के ऊपर कनेक्ट करना है। सिस्टम से कनेक्ट करने के बाद आपको सबसे पहले करना होगा ब्राउजर ओपन। तो हम यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर आपको रिफ्यूज टूल सर्च करना है। रिफ्यूज आपने पहले भी काम लिया होगा तो आपको इसके बारे में जरूर पता होना चाहिए, ठीक है। तो रिफ्यूज को डाउनलोड करने के लिए हम रिफ्यूज की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाते हैं। स्क्रॉल डाउन करके हम थोड़ा सा नीचे आते हैं। लेटेस्ट वर्जन चल रहा है अभी इसका 4.0। इसको आपको यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर लेना होगा। रिफ्यूज डाउनलोड करने के बाद हमें चाहिए होगी Windows की आईएसओ इमेज। आप चाहें तो Windows 10 डाउनलोड कर सकते हैं या फिर Windows 11। तो मैं यहाँ पर Windows 11 डाउनलोड कर लेता हूँ। तो गूगल पर हम सर्च करते हैं Windows 11 डाउनलोड और माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाती है। क्लिक करना है और आप चाहें तो यहाँ पर मीडिया कलेक्शन टूल की मदद से भी Windows 11 को डाउनलोड कर सकते हैं इस वाले ऑप्शन के थ्रू, या फिर आप चाहें तो इसका जो सेकंड वाला ऑप्शन है इससे भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी दोनों चीजें डाउनलोड कर रखी है, तो हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आपको आना है डाउनलोड्स के अंदर, रिफ्यूज के ऊपर राइट क्लिक करना है और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे ओपन करना है। यूएसबी कंट्रोल पे यस कर देना है आपको। अब देखिए बैकग्राउंड जो Windows है उसको तो मैं कर देता हूँ एक बार क्लोज। अब देखिए यहाँ पर जो मैंने दो सौ छप्पन जीबी की साटा SSD लगा रखी है, ये यहाँ पर इसने ऑटोमेटिक कनेक्ट कर ली है। इन केस अगर आपके यहाँ पर ये शो नहीं होती है तो आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक नीचे की तरफ ऑप्शन मिलेगा लिस्ट यूएसबी हार्ड ड्राइव्स का, इस पर आपको टिक कर देना है। टिक करने के साथ ही आप देखेंगे तो ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर आपकी SSD शो हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद आपको करना क्या होगा, यहाँ पर जाना है सेलेक्ट के अंदर और यहाँ पर आपकी Windows 11 की आईएसओ को आपको सेलेक्ट करना है और ओके या ओपन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर जो इमेज ऑप्शन है दोस्तों, यहाँ पर आपको करना क्या होगा, ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर Windows टू गो सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद अगर आपका सिस्टम नया है, यूईएफआई को सपोर्ट करता है, तो आप यहाँ पर जीपीटी, यूईएफआई, नॉन सीएसएम रख सकते हैं। और अगर आपका सिस्टम ओनली एमबीआर पार्टीशन को सपोर्ट करता है तो यहाँ से आप एमबीआर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर जीपीटी कर देता हूँ। इसके बाद वॉल्यूम लेबल आपको देना है, तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ Windows 11, दैट्स इट. बस इसके बाद आपको करना क्या है, सिंपली स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है। अब देखिए Windows 11 के आईएसओ के अंदर जितने भी एडिशंस होंगे उन सब की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। आप कौन सा एडिशन आपकी एक्सटर्नल हार्ड डिस्क के अंदर या SSD के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हैं वहां से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल मैं कर देता हूं प्रो एडिशन सेलेक्ट और ओके। अब देखिए यहाँ पर फिर से कई सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाते हैं। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है prevent Windows to go from accessing internal disk, इस पर आपको अनचेक कर देना है, ठीक है, क्योंकि हम चाहते हैं कि इंटरनल जो भी SSD हमारी होगी, जो पार्टीशन होंगे उनको हम एक्सेस करना चाहते हैं, इसलिए यहाँ पर इसे आपको अनचेक कर देना होगा। अब यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आता है remove requirement for an online Microsoft account, तो इसको हम चेक कर देते हैं। थर्ड ऑप्शन आता है create a local account with user name, तो यहाँ पर आपको इसको चेक कर देना है और जो भी यूजर नेम आप यहाँ पे देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो चौथा ऑप्शन है, इसका मतलब ये है कि आपकी जो होस्ट मशीन है, जिस कंप्यूटर पर आप ये सारे काम कर रहे हैं, उसकी जो रीजनल सेटिंग्स है, यानी कि डेट एंड टाइम की सेटिंग है, कंट्री है, वो कौन सी आपने सेलेक्ट कर रखी है, वही सेम आपकी इस एक्सटर्नल हार्ड डिस्क के अंदर या फिर जो हम Windows टू गो बनाने वाले हैं इसके अंदर भी सेम एज इट इज ये ट्रांसफर हो जाए, तो इसको भी आपको चेक कर देना है। और लास्ट ऑप्शन आता है डिसेबल डेटा कलेक्शन, इसको भी हम चेक कर ही देते हैं। इसके बाद सिंपल है ओके पे क्लिक कर देना है। एक वार्निंग आती है कि जो भी डेटा अगर आपकी इस SSD के अंदर है तो वो डिलीट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर फ्रेश SSD का यूज कर रहा हूँ, नहीं है। अगर आपके केस के अंदर आपके इसमें डेटा है तो मेक श्योर आप उसका बैकअप ले लें, ठीक है। इसके बाद सिंपल ओके पे क्लिक कर देना है आपको, और इसके बाद आपकी जो एक्सटर्नल SSD है ये फॉर्मेट हो जाएगी और Windows का इंस्टॉलेशन जो है वो आपकी SSD के अंदर हो जाएगा। और इन सारे प्रोसेस के अंदर कितना टाइम लगने वाला है दोस्तों, ये डिपेंड करता है कि आप 2.5 इंच की सेटा SSD का यूज कर रहे हैं, एम डॉट टू सेटा SSD का यूज कर रहे हैं या फिर एनवीएमई SSD का यूज कर रहे हैं, और आपने साथ में जो एनक्लोजर यूज किया है वो कौन सी स्पीड वाला है। इन सारे फैक्टर्स के अंदर स्पीड डिपेंड करती है। और SSD रेडी होने के बाद इसे किसी भी सिस्टम के अंदर लगाइए, सिस्टम को ऑन कीजिए और इसके बाद आप देखेंगे कि इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो सेकंड स्टेज से चालू होता है और आपका इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम यहाँ पर इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव और टेक्निकल वीडियोस लेकर आते रहते हैं। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद।